नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। UPPCS 2021 की टेस्ट सीरीज चल रही है और इसके पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, UPPCS 2021 के नाम से प्लेलिस्ट बनी बना हुआ है। ये आर्ट एंड कल्चर के प्रश्न हैं और आर्ट एंड कल्चर के इसके पहले भी मैं आपको सीरीज दे चुका हूँ पंद्रह प्रश्न की, और यह आर्ट एंड कल्चर का दूसरा सीरीज है जिसमें पंद्रह प्रश्न हैं और कुल मिलाकर ये UPPCS का UPPCS 2021 की टेस्ट सीरीज है और यह टेस्ट सीरीज संख्या नौ है दोस्तों, टेस्ट सीरीज संख्या नौ। तो आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं और इसके पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, UPPCS 2021 नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगर पीडीएफ आप लोग लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम बिल्कुल ज्वाइन करिएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, सारे पीडीएफ एक टेलीग्राम पर टेलीग्राम में मिल जाएंगे, आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। आइए सीधे प्रश्नों पे आते हैं। प्रश्न संख्या एक देखिएगा, गांधार स्कूल ऑफ आर्ट निम्नलिखित में से किस यूरोपीय देश से देश की कला से प्रभावित है? तो गांधार स्कूल ऑफ आर्ट किस देश किस यूरोपीय देश की कला से प्रभावित है? तो वो है ग्रीस, ग्रीस मतलब यूनान। तो विकल्प ए जो है वह आपका सही है। अगले प्रश्न पे आइए, प्रश्न संख्या दो देखिएगा, वैष्णववाद और शैववाद के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। तो विचार करना है तो देखिए, नयनार भगवान शिव के भक्त थे और अलवार भगवान विष्णु के भक्त थे, तो यह बात तो सही है। और नयनार केवल ब्राह्मणों में से थे, यह बात गलत है। नयनार सिर्फ ब्राह्मण नहीं थे, बहुत सारी जातियां थीं नयनार में, और बहुत सारी जातियां थीं और अस्पृश्य कही जाने वाली जातियां भी नयनार में शामिल थीं। तो दूसरा तो सही नहीं है। तीसरा देखिएगा, इन संतों ने अपने कामों की रचना संस्कृत में की थी। देखिए सिर्फ संस्कृत में नहीं हुआ था, बहुत सारी क्षेत्रीय भाषाओं में हुआ था, तो यह बात आपका गलत है। तो कौन सा कथन सही नहीं है? तो दो और तीन जो है वह आपका सही नहीं है। तो दो और तीन सही नहीं है, मतलब विकल्प डी जो है वह आपका सही होगा, विकल्प डी। प्रश्न तीन देखिएगा, किसके शासनकाल के दौरान मुगल लघु चित्रकला अपने चरम पर पहुंच गई थी? मुगल लघु चित्रकला अपने चरम पर पहुंच गई थी किसके शासनकाल के दौरान? तो जहांगीर के शासन के दौरान मुगल चित्रकला अपने चरम पर पहुंच गई थी। विकल्प ए जो है वह आपका सही है। जहांगीर के समय में चित्रकला का स्वर्णयुग कहा जाता है जहांगीर के काल को, और जहांगीर ने ही कहा था कि अगर कोई चित्रकला का शत्रु है तो वह हमारा शत्रु है, ऐसा कहा था जहांगीर ने। प्रश्न संख्या चार देखिएगा, दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग मंदिर किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो देखिए आप जानते हैं कि जो शिव ज्योतिर्लिंग है वह कुल बारह ज्योतिर्लिंग है, तो इसमें दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग कह रहा है, दक्षिणतम। तो उत्तरी ज्योति, सबसे उत्तरी ज्योतिर्लिंग कौन है? तो वह है केदारनाथ। केदारनाथ, बाबा केदारनाथ जो उत्तराखंड में है, यह आपका उत्तरतम ज्योतिर्लिंग है। लेकिन दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग कौन है? तो वह रामनाथ स्वामी पूर्व, रामनाथ स्वामी, रामनाथ स्वामी, रामनाथ स्वामी मंदिर जो है दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग है, और यह जो है आपका तमिलनाडु में है, विकल्प सी।
प्रश्न संख्या पाँच देखिएगा, मुगल वास्तुकला के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। तो मुगल वास्तुकला के बारे में विचार करना है तो चार दो ऑप्शन आप लोग के सामने। सजावटी रूपों से चीरे के माध्यम से प्लास्टर पर डिजाइनिंग शामिल थी या या तो सादे छोड़े दिए गए थे या रंगों से ढक दिए गए थे, ये बात है। फिर दूसरा देखिएगा, सोलहवीं सदी से मेहराब को ट्रैफिल व कई पत्थरों के साथ डिजाइन किया गया था, यह है। तो कौन सा कथन सही है ये कह रहा है, तो आपका वन और टू, वन और टू मतलब विकल्प सी जो है वो आपका सही है, दोनों सही है, वन और टू। प्रश्न संख्या छः देखिएगा, सूरजकुंड मेले के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। सूरजकुंड मेले के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, तो विचार करिए, यह दुनिया का सबसे बड़ा शिल्प मेला है। सूरजकुंड मेला जो है दुनिया का सबसे बड़ा शिल्प मेला है, सूरजकुंड मेला दुनिया का सबसे बड़ा शिल्प मेला है सूरजकुंड मेला। और इस मेले का आयोजन सूरजकुंड मेला प्राधिकरण हरियाणा पर्यटन द्वारा किया गया, यह भी सही है। हिमाचल प्रदेश राज्य 2020 में मेला के लिए थीम राज्य था। तो देखिए यह मेला जो हुआ था सूरजकुंड मेला, यह हरियाणा के फरियाद फरीदाबाद में हुआ था, हरियाणा के फरीदाबाद में हुआ था मेला। और हिमाचल प्रदेश राज्य 2020 में मेला के लिए थीम राज्य है। तो तीनों कथन जो है, तीनों कथन जो है सही है, वन टू थ्री तीनों सही है, मतलब विकल्प बी। सूरजकुंड मेला जो था वह आपका हरियाणा के फरीदपुर में हुआ था, फरीदाबाद, फरीदाबाद में हुआ था, हरियाणा के फरीदाबाद में। और इसमें मिल थीम रिज थीम राज्य जो था वह हिमाचल प्रदेश था, तो ध्यान में रखिएगा आप लोग। प्रश्न संख्या सात देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो तंजाउर चित्रकला जो है तमिलनाडु का है, बानी थानी जो चित्रकला है यह आपका राजस्थान का है, और वारली चित्रकला जो है उड़ीसा लिखा है, ये नहीं है। वर्ली चित्रकला चित्रकारी जो है यह महाराष्ट्र में फेमस है, महाराष्ट्र में। और वर्ली एक जनजाति समुदाय होती है, उसके द्वारा यह चित्रकारी की जाती है। तो इसमें इसलिए आपका फोर जो है वो आपका सही नहीं है, बल्कि वन टू थ्री तीनों सही है। तो कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो केवल फोर, केवल फोर, मतलब विकल्प डी। अगले प्रश्न पे आइएगा। और देखिए दोस्तों, अगर इसके पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाएगा, UPPCS 2021 के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारे वीडियो एक प्लेलिस्ट में डाल दिए गए हैं। और जो भी सीरीज है उसे फॉलो करिए, बिल्कुल फॉलो करिए, नज़रअंदाज मत बिल्कुल मत करिएगा। सभी जो सीरीज हैं वह सभी आयोग के तर्ज पर दिए गए हैं आप लोग को। प्रश्न संख्या आठ देखिएगा, निम्नलिखित में से किसे बर्बर का गीत या उत्तर प्रदेश माना जाता है? बर्बर का गीत उत्तर प्रदेश माना जाता है। तो नौका झक्कड़, बंजारा या नजमा या थम नेट या इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में बर्बर का गीत उत्तर प्रदेश माना जाता है, तो नौका झक्कड़, नौका झक्कड़ मतलब विकल्प ए, विकल्प ए जो है वह आपका सही है। प्रश्न संख्या नौ देखिएगा, उदयगिरी खंडगिरी गुफाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उदयगिरी खंडगिरी गुफाओं के बारे में कौन सा कथन सही है? तो देखिए पहला देखिएगा, ये राक कट गुफा परंपरा के उदाहरण हैं। और दूसरा है इन गुफाओं में खारवेल राजाओं के शिलालेख हैं। और तीसरा जो है गुफाएं मुख्य रूप से बौद्ध भिक्षुओं के लिए थीं, यह भी सही है। तो कौन सा कथन सही है? तो यह आपका वन टू थ्री तीनों सही है।
प्रश्न संख्या दस देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। कुतुब मीनार का निर्माण तेरहवीं सदी में हुआ था। चार मीनार एक बार कास्त कासहारी टाइल के काम पर प्रतिलिपित थी। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? सिर्फ आपका दूसरा कथन सही है। कुतुब मीनार का निर्माण जो था तेरहवीं सदी में हुआ था, ये बात गलत है। तेरहवीं सदी में नहीं हुआ था, यह बारहवीं सदी में हुआ था। बारहवीं सदी में सबसे अंत में हुआ था, लगभग ग्यारह सौ बानवे से शुरू हुआ था यह, तो आपका तेरहवीं सदी नहीं होगा। तो इसमें केवल दो जो होगा वह आपका सही है, मतलब विकल्प बी। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिएगा, हम्पी का विट्ठल मंदिर का निर्माण किसने कराया था? हम्पी का जो विट्ठल मंदिर है इसका निर्माण किसने कराया था? तो देवराय द्वितीय ने किया कराया था हम्पी का विट्ठल मंदिर का निर्माण, और विकल्प बी जो है वह आपका सही है। प्रश्न संख्या बारह देखिएगा, मधुबनी पेंटिंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है आपको। तो इसकी उत्पत्ति बिहार राज्य के मिथिला क्षेत्र से हुई, सही है। इस पेंटिंग में इस्तेमाल की जाने वाली तकनीक परिवार में पुरुषों द्वारा संरक्षित थी, यही आपका सही नहीं है दोस्तों। तो कौन सा कथन सही नहीं है? तो यही विकल्प बी, विकल्प बी सही नहीं है, बल्कि तीसरा और सी और डी सही है। सी देखिएगा, यह मूल रूप से झोपड़ियों की ताजी चढ़ी हुई मिट्टी की दीवार पर चित्रित की गई थी, यह भी सही है। यह पौधों से प्राप्त दो आयामी कल्पना और प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता है, इसमें मधुबनी मधुबनी चित्रकला में प्राकृतिक रंगों का उपयोग होता है, यह भी सही है। तो कौन सही नहीं है? तो केवल विकल्प बी। प्रश्न तेरह देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने ऑयल पेंटिंग की पश्चिमी कला और यथार्थवादी जीवन अध्ययन में महारत हासिल की, लेकिन भारतीय पौराणिक कथाओं से प्रेरित विषयों को चित्रित किया? तो कौन है? तो वो है राजा रवि वर्मा, राजा रवि वर्मा, विकल्प सी। प्रश्न संख्या चौदह देखिएगा, सत्रिया किस राज्य का पारंपरिक हिंदू शास्त्रीय नृत्य नृत्य है? तो वह है असम राज्य का, विकल्प बी। प्रश्न पंद्रह देखिएगा, इस सीरीज का सबसे आखिरी प्रश्न, सामान्यतः किसे आधुनिक हिंदी साहित्य का जनक कहा जाता है? आधुनिक हिंदी साहित्य का जनक या हिंदी का जनक किसे कहते हैं? तो वह कहा जाता है भारतेंदु हरिश्चंद्र को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को, विकल्प सी। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, टेलीग्राम को बिल्कुल ज्वाइन करिएगा। और अगर आपको UPPCS 2021 या यू या यूपीएससी 2021 का संपूर्ण सारगर्भित रामबाण मटेरियल चाहिए, prelims से लेकर मेंस तक, अगर आपको हैंड रिटन नोट चाहिए, कंप्यूटराइज नोट चाहिए, लेक्चर्स वीडियो चाहिए, तो उसके लिए आप हमारे official WhatsApp नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। official WhatsApp नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। लेकिन देखिए दोस्तों, जो भी मटेरियल है वो चार्जेबल है, तो जो लोग सीरियस होंगे बस वही लोग संपर्क करेंगे। official WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में है। और UPPCS 2021 की जो भी सीरीज चल रही है उसको फॉलो करिए, परीक्षा होने तक फॉलो करते रहिएगा। धन्यवाद आप लोग को। और इसके पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, UPPCS 2021 के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। धन्यवाद।